दोस्तों अंतरिक्ष के बारे में आप कितना जानते हैं आपने किताबों में अंतरिक्ष के बारे में जरूर पढ़ा होगा लेकिन जितना हमने किताबों में पढ़ा है अंतरिक्ष उससे कहीं ज्यादा विशाल और विस्तरित है बहुत सारी चीज़ें सी हैं जो हमें कभी कित इसने को नजदीक से समझ सकें। हम लोग तो इस ब्रमांड के बारे में अभी 0.0001 प्रतिशत भी नहीं जानते हैं। तो ज़रा सोचिए कितना कुछ इस ब्रमांड में चीपा होगा। तो आएए दोस्तों जानते हैं ब्रमांड, अंतरिक्ष और स्पेस से जुड़ हुए कुछ मज़िदार रहस्य है। वेनस बहुत सिलो है, अपने रोटेशन में ये फिर हावाय भाहते चलती हैं। आपको क्या लगता है, कमेंट में लिकर जरू बताईगा। ब्लूटो बहले ही एक बोनागर है, लेकिन इस ब्लैनेट पर भी माउन्टेन और जोला मुखी है, जो कि सच में हरान करने वाली चीज है। सूरत से इतनी दूर होने के बाद भी उसकी जमीन में इतनी सारी हलचल कैसे हो सकती है, ये आज भी वग्यानिकों के लिए रहे से बना हुआ है। हमारे सोलर सिस्टम में आठ प्लैनेट और एक सूरिय है। पहले नो हुआ करते थे प्लैनेट लेकिन अब एक को घटा दिये गया है। सूरिय है हमारे सोलर सिस्टम का लीडर भी है और यू का है कि जनक भी है। हमारे धरती पर जीवन केवल और केवल सूरिय की वज़े से ह लेकिन कि आप जानते हैं कि ये सूरी इतना बड़ा है कि हमारे सोलर सिस्टम का 99.86 प्रतिशत मास कंटेन करता है सैटरन यानि कि शनीगर है कि मौन लेपिट्स ने वेग्यानिकों को मौह में बांध लिया है यानि कि उनकों कन्फ्यूज कर दिया है कि ये सूलर सिस्टम का एकलोता है सकर है जो दो रंका है लेपिट्स का आदा इससाड़ार का रंका है और आधा लाइट कलर का इसके पीछे कि क्या वज़े है ये कोई नहीं जानता है लेकिन वेग्यानिक फिर भी पीछे पड़े हैं इसके रहसे को जानने के लिए जो लोग ऐलियंस में अब भी विश्वास नहीं करते हैं उन्हें बता दें कि हमारी गलक्सी में 100 बिलियन सोलर सिस्टम है यहने कि 100 बिलियन तारे हैं और उनके इर्दगिर्द गोहमते हुए 1000 बिलियन करे हैं तो किसी ने किसी पर तो जीवन होई सकता है और उससे भी बड़ी बात ये है कि हमारी गलक्सी अकेली नहीं है बलकि इस ब्रह्मान में 100 बिलियन ऐसी गलक्सीयां है जैसी हमारी गलक्सी है और हर गलक्सी में 100 बिलियन सोलर मंडल है तो ज़रा सोचिए, इतनी सारी जगह हैं, इतने सारे सूर्य हैं, इतने सारे ग्रह हैं, तो कहीं न कहीं तो जीवन अवश्य होगा यदि हम ये मान कर चलें कि कहीं पर भी जीवन नहीं है, तो हमें हमारी धर्ती और हमारे जीवन को रिस्पेक्ट करनी चाहिए सिर्फ ग्रहों के बाहरी चांद चक्कर नहीं लगाते हैं 1990 में गैलियो प्रोब एक एस्टरोइड के बगल से गुजर रहा था इस एस्टरोइड का डायमेटर केवल 32 किलमेटर का था यानि कि ये एक एस्टरोइड था लेकिन तब भी उस एस्टरोइड का एक दर्शमलो 6 किलमेटर डायमेटर का चोटा सा मून था जोसके और चक्कर लगा रहा था तो दोस्तों इस ब्रमान में बड़े से बड़े ग्रह मोचूद हो सकते हैं और चोटे से चोटे रोकी प्लेनेट के भी हमारा सोलर सिस्टम चार दसमनो 6 बिलियन साल पराना है पहले हमारे सोलर सिस्टम में केवल मेटियो रॉक्स थे देकिन फिर टकराव गैस एक्स्प्लोरेशन और कंडिशन्स के बाद हमारे प्लेनेट बनना शुरू है मीटियरोक से बने मर्क्यूरी, वीनस यानिकी शुकर, मार्स यानिकी चांद और गैस से बने जुपिटर यानिकी ब्रस्पति गरह, सेटरन यानि शनी गरह, यूरेनस यानि आरून गरह और नैप्चुन यानि वरून गरह प्लूटो एक रॉकी प्लेनट है और सबसे अंत में है और हम भी कन्फ्यूज हैं कि हमारे सोलर सिस्टम का प्लेनट है या नहीं परन्तो अब इसे बोने गरे की शिरणी में डाल दे गया है अब ये प्लूटो को किवले एक बोना गरह माना जाता है हमारे महासागर तुने बढ़ है कि इनमें दुनिया के सारे लोग समा जाएंगे और तब भी जगे खाली बच जाएगे लेकिन जिपीटर पर एक ऐसा महासागर है जिसमें हमारी पूरी धरती समा जाएगी और तब भी जगे बचेगी और ये महासागर पानी, गैस और मेटालिक हाइड्रोजन का बना हुआ है प्लूटो एक छोटा ग्रह है, इसलिए तो उसे बोना ग्रह कहा जाता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि प्लूटो का डायमेटर अमेरिका की चोड़ाई से भी कम है इसके लावा प्लूटो का सर्फेस यानि कि छोटी सी ननी सी दुनिया हमारी धर्ती पर कई बॉलकेनोज हैं, जमीन पर भी और जमीन के अंदर भी लेकिन हमारे सोलर सिस्टम का सबसे बड़ा बॉलकेनोज धर्ती पर नहीं बलकि मार्स पर है और इसके हाइट मांट एवरेस्ट से तेन गुणा जयता है अगर स्पेस में सेम मैटल यानि कि एक ही पदार्त की बने हुई चीज़े संपर्क में आ जाती तो अलग नहीं हो पाएंगे वो एक दूसरे से ऐसे जुड़ जाएंगे जैसे कि उनके बीच में कभी को जुड़ था ही नहीं यानि कि वो बिलकुल पर्मनेंट जुड़ जाएंगे और आपस में जुड़ी रहेंगे इस फिनोमेना को कॉल्ड वेल्डिंग कहते हैं और ये इसलिए होता है क्योंकि दोनों चीज़ों के एटम को ये नहीं पता होता कि वे अलग अलग चीज़ों के हैं गॉल्ड वेल्डिंग धर्ती पर नहीं होता क्योंकि दोनों चीजों के एटम जानते कि वे अलग-अलग हैं क्योंकि उन चीजों के बीच हवा और डस्ट के पार्टिकल्स होते हैं जो ने अलग-अलग रखते हैं हमारे धर्ती ये कई light years दूर हमारे galaxy में एक और planet है जो की पूरी तरह diamond से बना हुआ है 55 कैंकरी सूपर अर्थ के नाम से भी जाना जाता है हमारे धर्ती से ये दोगुना से दबड़ा है और ये पूरी तरह granite और diamond का बना हुआ है अब सूचिए इतना बड़ा हीरा ये धर्ती ये सिर्फ महसूस किया जा सकता है इसका गुर्तवा करशन बाल इतना ज्यादा होता है कि इससे प्रकाश भी बचकर नहीं निकल सकता इसके अंदर जो गया वो कभी वापस नहीं आया वीनस पर एक दिन 243 दिनों के बराबर होता है जबकि एक साल 222 अर्थ दिन के बराबर होता है हैसा इसलिए क्योंकि वीनस जितनी तेजी से अपने अक्सेस पर रोटेट करता है उससे कहीं ज़्यादा तेजी स्पीड से है सूरज का चक्कर लगा लेता है नहीं कि यहां पर दिन साल से बड़ा है हमारी गलक्सी में एक ऐसा प्लैनेट भी है जहां 24 गंटे शिशे की बारिश होती है और वो भी 43 सो माइल्स परार की स्पीड से सूचिए यदि आप यहां पर होती तो आपका हाल क्या होता प्लूटो एक बहुती चोटा प्लैनेट है लेकिन इसका और्बिट बहुती ज़्यादा बड़ा है प्लूटो का और्बिट धर्ती के और्बिट से दो गुना ज़्यादा बड़ा है इसका और्बिट में 20 लेर है सूरी हमारे चांद से 400 गुना जदा बड़ा है लेकिन हमारा चांद सूरी के मुकाबले धर्ती से 400 गुना पास है और इसी कुदरत के करिश्म के वज़े से सूरे ग्रहन मुम्किन हो पाता है ऐसा इसली कहा जा रहा है क्योंकि सारा डिजेट और अंटार्क्टिका में पाए गए सेंड और रॉक सेंपल मार्शन औरिजन के हैं कोई नहीं जानता कि ये कहां से आये लेकिन इसे ये पता चल जाता है कि मार्स और अर्थ के बीच कोई तो connection है नियोट्रोन स्टार बहुती छोटे कंप्रेस्टार होते हैं देकिन ये स्टार बहुती पॉलिटाइल और अपने एक्सेस के अराउंड बहुती तेजी से स्मिन करते हैं कई न्यूट्रोन स्टार एक सेकंड में अपने एक्सेस के राउंड 600 चकर तक लगा लेते हैं सैटरन शनी ग्रह के वली कैसा ग्रह नहीं है जिसके आसपास रिंग है यानि कि छल्ले हैं जपिटर, नेप्चुन और यूरेनेस के आसपास भी रिंग है बस ये बहुती ज़्यदा पदले हैं इसलिए हमें दूर से दिखाई नहीं देते लेकिन शनी ग्रह के रिंग बहुती ब्राइट, स्ट्रॉंग और मोटे हैं इतने ज़्यदा हैं कि शनी के एक मून पैन से सैटरन के कुछ रिंग अपने अंदर अब्जर्व कर लिया और कारण उसका शेप एक अखरोड जैसा हो गया शायदा आपको ये पता नहीं होगा कि साल 1909 तर में आप अलो मिशन में औरंज फलेवर वाले एक ड्रिंक को चांद पर ले जा गया था दरसली है पहला मिशन था जिसमें इंसान ने पहली बार चांद की धरती पर कदम रखा था ब्रहमांड के बारे में सबसे विश्वसिनी थियोरी है बिग बैंक की थियोरी बिग बैंग थियोरी के मताबिक शुन्य क्याकार का ब्रह्मांड बहुत ही करम था जिसकी वज़े से इसमें विश्वोट हुआ और असंख्यकणों में फैल गया तब से लेकर अब तक लगातार फैलता जा रहा है पर सोचने वाली बात ये है कि पेन की नोक से भी छोटे ब्रह्मांड के अंदर ब्लास्ट होता है इतने सारे प्लानेट इतने सारे तारे इतने सारी कलक्सीज बन जाती है इसी को कहते हैं इश्वर की माया हम सिर्फ ये कलपना कर सकते हैं लेकिन कभी प्राक्टिकली सोच भी नहीं सकते हैं एक बार फूर मिलते हैं तब तक कि लिए नमशकार जय हिंद जय भारत